नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारे चैनल मेडिकली स्पीकिंग में और मैं हूँ आपके साथ काजर शर्मा दोस्तों डायबिटीज इन दिनों एक आम बिमारी बन चुकी है भारत में कई लोग इससे परभावित हैं यहां इस बिमारी के कुल मामले लगबग 62 मिलियन है ऐसे में तेजी से बढ़ते डायबिटीज के मामलों के बीच इसे लेकर सावधानिया बरतनी भी बेहत जरूरी है दोस्तों तेजी से बदलती लाइफस्टाइल का असर हमारी सेहत पर भी काफी जादा पढ़ने लगा है खानपान के परती हमारी लापरवाही अकसर हमें कई समस्याओं का शिकार बना देती है डायबिटीज इनी समस्याओं में से एक है जिससे आजकल कई सारे लोग पीडि यह एक लाइलाज पिमारी है जो आनियंतरित होने पर गंभी रूब भी ले सकती है ऐसे में जरूरी है कि इसे कंट्रॉल में रखा जाए दोस्तों डायबिटीज को कंट्रॉल में रखने के लिए अपनी लाइफस्टाइल में सही बदलाव करना बेहत जरूरी है एक मरीज हैं और अपने ब्लड शुगर लेवल को कंट्रॉल में रखना चाते हैं तो इन ड्रिंक्स को अपनी रूटीन का हिस्सा बना सकते हैं मेथी दाने का पानी कई पोशक तत्वों से भरपूर मेथी दाने का पानी सेहत के लिए बेहत फाइदेमंद होता है खास्तोर पर या डायबिटीज के मरीजों के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है इसमें गुलनशील फाइबर और सैपोनीन की भरपूर मात्रा पाई जाती है जो कार्वो हाइडरेट के पाचन और एबजॉर्प्सन को धीमा करके बलड शुगर को नियंतरित करने में मदद कर सकते हैं मेथी दाना, कॉलेस्ट्रॉल और बलड प्रेशर को कम करने के लिए भी एक सूपर फूड है ऐसे में अपने दिन की शुरुआत इस ड्रिंक से कर आप दिन भर बलड शुगर लेवल को कंट्रॉल में रख सकते हैं गिलोय का पानी, कई औशद्य गुणों से भर पूर, गिलोय स्वास्ते से जुड़ी कई समस्याव के लिए रामबान इलाज है कोरोना काल के बाद से ही लोगों की बीच इसकी लोग प्रियता काफी बढ़ गई है इम्यूनिटी बढ़ाने के साथ ही गिलोय बलड शुगर कंट्रॉल करने में भी काफी साहयक है इसमें मौजूद बर्बेरीन बलड शुगर लेवल को कम करता है बर्बेरीन डायबेटीज की दवा मैट और्फिन के समान ही काम करता है दाल चीनी की चाय खाने का स्वाद बढ़ाने वाली डाल चीनी भी डायबेटीज की समस्या में काफी कारगर हो सकती है डाल चीनी में पाए जाने वाले प्राकृतिक तत्व बलड शुगर के स्तर को नियंतरण में रखने के लिए इंसुलीन के रूप में काम करते है तो दोस्तो अगर आप भी अपना बलड शुगर लेवल कंट्रोल में रखना चाते हैं तो आप भी इन ड्रिंक्स का सेवन कर सकते हैं या आपको बलड शुगर लेवल कंट्रोल रखने के साथ साथ आपको हेल्धी भी रखेंगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही ऐसी और हैल्थी टिप्स के लिए बने रहे हमारे चैनल मेडिकली स्पीकिंग के साथ धन्यवाद